नीतीश कुमार जंगल में चले गए हैं, जंगल राज कहते थे और नीतीश कुमार के करीबी रहे हैं, इसलिए जंगल का सपना आता होगा। हम लोग कभी जंगल में रहे नहीं हैं, जंगल में जाना। बिहार में अच्छा काम जरूर हो रहा है, रोजगार बांट रहे हैं, बधाई हो, लेकिन रोजगार दिए हुए लोगों को रोजगार दे रहे हैं। हमको लगता है पूरे सत्रह साल में जो लोग रोजगार प्राप्त किए हैं सबको ये सर्टिफिकेट दें, सबको सर्टिफिकेट बांटें। इससे हास्यास्पद और क्या बात हो सकती है। भाजपा बांटती तो उस पर भी कहते ये गलत है। ये ललन सिंह को थोड़ा सा भी जमीर जिंदा रहता तो ये बात नहीं बोलते। वो रहे हैं एनडीए में और एनडीए में रहे हैं और उनका विशेष राज्य का दर्जा का गला फाड़ फाड़ के जो चिल्लाते थे।
बिहार में एक सीट पर फिर से उपचुनाव है। कुढ़नी विधानसभा में एक बार फिर से उपचुनाव होने जा रहा है। महागठबंधन की तरफ से भी प्रत्याशियों का जो नाम है वह ऐलान कर दिया गया है, तो वहीं भारतीय जनता पार्टी की तरफ से भी चिराग पासवान का कहना है कि हम इस बार भी एनडीए को समर्थन करेंगे। बात करते हैं हमारे साथ पूर्व सांसद डॉक्टर अरुण कुमार, जो कि लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के वरिष्ठ नेता हैं, उनसे कि आखिरकार चिराग पासवान पिछली बार उन्होंने चुनाव प्रचार जब किया तो उन्होंने कहा कि बहुत कम समय मुझे मिला, इस बार क्या लगता है?
नहीं, बिल्कुल हमारे वर्कर वहाँ काम कर रहे हैं और मजबूती से इस बार समर्थन हम लोग करेंगे और हम समझते हैं कि इसका परिणाम भी अच्छा होगा। पहले से काम करने से सुविधा होती है।
नहीं, आप लोग जिस तरीके से एनडीए में आए हैं, बात हो रही है, उनके चाचा कह रहे हैं कि जंगल, इस तरह की बातें, जंगल में शेर भी रहता है, भालू भी रहता है, इस तरह की बयान को आप कैसे देखते हैं?
अब नीतीश कुमार जंगल में चले गए हैं, जंगल राज कहते थे और नीतीश कुमार के करीबी रहे हैं, इसलिए जंगल का सपना आता होगा। हम लोग कभी जंगल में रहे नहीं हैं, जंगल में जाना नहीं चाहते।
कुढ़नी में जिस तरीके से उपचुनाव हो रहा है और चिराग पासवान समर्थन कर रहे हैं, आने वाले वक्त में क्या, अब तक लंबे समय हो गया, मोकामा चुनाव भी हो गया और अब कुढ़नी चुनाव भी है, मंत्री कब तक बनेंगे?
देखिए, लक्ष्य होता है हर व्यक्ति का, हर पार्टी का, हर जमात का, तो इस पार्टी का और हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष का जो लक्ष्य है वो बिहार को बनाने का है और बिहार की आवाम भी चिराग में वो प्रकाश देख रहा है जिससे बिहार को अंधकार से प्रकाश में लाया जा सके। इसलिए लक्ष्य मंत्री बनना नहीं है, लक्ष्य बिहार को बनाना है।
बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार लगातार रोजगार बांट रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी आप लोगों की जो सहयोगी है वो आरोप लगा रही है। बिहार में तो अच्छा काम हो रहा है ना, देखा देखी केंद्र भी कर रहा है।
बिहार में अच्छा काम ज़रूर हो रहा है, रोज़गार बांट रहे हैं, बधाई हो, लेकिन रोज़गार दिए हुए लोगों को रोज़गार दे रहे हैं। हमको लगता है पूरे सत्रह साल में जो लोग रोज़गार प्राप्त किए हैं सबको ये सर्टिफिकेट देंगे। उस पर और खर्चा एक्सचेकर का, हम लोगों के टैक्स का पैसा बेमतलब का, उनको बुलाने का, उनके ट्रांजिट का, ये सारा कुछ उस पर खर्च हो रहा है। यह गैर कानूनी है और निश्चित तौर से जो पब्लिक इंटरेस्ट में चीज़ें हैं उसको किसी न किसी न्यायपालिका में ले जाना चाहिए। ये बिल्कुल गैर कानूनी है, असंवैधानिक है। जो लोग नौकरी प्राप्त कर चुके हैं उनको ये सर्टिफिकेट बांट रहे हैं बुला बुला करके।
आप लोगों ने क्यों नहीं बांटा? उनका कहना है भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने क्यों नहीं बांटा पहले से नियुक्ति पत्र?
नियुक्ति पत्र के मालिक यही थे तो वो लोग कैसे बांटते? नियुक्ति पत्र के मालिक तो वही थे। और सत्रह साल में इनको आया कि बैकलॉग जितना हम लोगों को चिटपुट लाचारी में नौकरी देनी पड़ी है, सबको सर्टिफिकेट बांटें। इससे हास्यास्पद और क्या बात हो सकती है। भाजपा बांटती तो उस पर भी कहते ये गलत है, ये असंवैधानिक कार्य करना, भाजपा भी करती तो उस पर हम कहते ये बिल्कुल असंवैधानिक कार्य है और चीप पॉपुलैरिटी के लिए स्टेट एक्सचेकर की बर्बादी है।
एनडीए के में हैं आप, भाजपा की बी टीम हैं आप, ये मेरा नहीं ललन सिंह का कहना है। और ओवैसी की पार्टी भी जो है वो भी भारतीय जनता पार्टी की बी पार्टी है।
ये ललन सिंह को थोड़ा सा भी जमीर जिंदा रहता तो ये बात नहीं बोलते। वो रहे हैं एनडीए में और एनडीए में रहे हैं और उनका विशेष राज्य का दर्जा का गला फाड़ फाड़ के जो चिल्लाते थे, हजारों टन पेपर लेकर के लाद के दिल्ली ले गए थे। और वो मैं उन दिनों भी कह रहा था कि ये जो कानून अभी है विशेष राज्य का दर्जा उसको नहीं दिया जा सकता है, लेकिन बिहार की जनता को बेवकूफ़ बनाने के लिए ये टीम बी टीम फिर कर रहे हैं। ये कौन टीम में थे, क्या करते थे, इन लोगों को पता है।
तो चलिए, हमारे साथ पूर्व सांसद डॉक्टर अरुण कुमार थे। कुढ़नी में चिराग पासवान को इस बार पूरा समय मिल रहा है। नतीजा जब आएगा तो देखना होगा। पाँच तारीख को वोटिंग भी है। news4nation के साथ नमस्कार।